हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे barbatti ki sabji। तो ये हमने दो आलू ले लिए हैं और थोड़ा एक पाव हमने बरबट्टी ली है, दो प्याज और दो टमाटर लिए हैं। तो उसके बाद हमने ये ले लिया है बरबट्टी को। तो इसके दोनों साइड से हमने जो किनारे होते हैं उसको हटा लिया है। तो जो लंबा हो उसको आप फोल्ड करके काट सकते हैं। अच्छी तरह से धो के हमने अच्छी कपड़े से पोंछ लिया था इनको साफ़ करके। और उसके बाद हम इसको ऐसे कट कर लेंगे, थोड़ी सी लंबी लंबी ही कट करेंगे। तो ये आप देखिए ऐसे ही कट करके हम सारा तैयार कर दिए हैं। तो ये देख सकते हैं आप, तो पूरे पूरे ही हमने सब्जी को काट लिया है। तो अब हम इसे रख देते हैं, आगे की तैयारी करते हैं। तो ये दो आलू को भी हमने छील लिया था और पानी में ही डुबो के रखा है ताकि ये आलू काले ना हो जाए। तो इसको क्या करेंगे हम ऐसे, ये ऐसे ऐसे पीस ही काट लेंगे। तो इस, इस वाली सब्जी में मोटे-मोटे आलू ही अच्छे लगते हैं, तो थोड़ा मोटा ही हम आलू को रखेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं करेंगे। तो चार पांच पीस कर रहे हैं हम एक आलू के। तो ऐसे करके ही काट के हमने पूरा तैयार कर दिया है। उसके बाद ही हमने ये दो टमाटर भी काट दिए थे और दो प्याज भी, तो मोटे-मोटे ही काटे हैं। तो क्या करेंगे, एक मिक्सी का जार ले लेंगे और जो हमने प्याज को काटा है उसको हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं। टमाटर को हम अभी रख देंगे, टमाटर का काम बाद में है, तो आगे दिखाएंगे टमाटर का क्या करेंगे। और ये हमने एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार पांच फली लहसुन की और दो ला-, दो हरी मिर्ची को इसमें डाल देते हैं और इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। तो ज़्यादा बारीक भी नहीं करेंगे। तो ये आप देखें हमने ऐसे करके इसे ग्राइंड कर लिया है। तो इसको भी हम रख देंगे। और अब चलते हैं गैस की तरफ। तो कढ़ाई गर्म हो गई है, तो हम थोड़ा सा तेल डाल लेंगे कढ़ाई में। थोड़ा ज़्यादा ही डाल रहे हैं, तो सरसों का तेल यूज़ कर रहे हैं हम। आप चाहे जो भी ऑयल यूज़ करते हो तो वही आप डाल सकते हैं, उसी में बना सकते हैं। और जो आलू थे उसको हम एक कढ़ाई में डाल लेंगे। तो आलू को भी हमने अच्छी तरह से सुखा लिया था। तो ये ऐसे ही हम आलू को भून लेंगे। तो जो भी चार पाँच मिनट लगेंगे हम ऐसे ही आलू को भून के, ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे भुने हुए आलू हो गए हैं। बिल्कुल कलर भी इतना अच्छा लग रहा है और बिल्कुल बन के तैयार हो गए हैं। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो हल्का सा हम रोक लेंगे इसको, छन्नी में रख रहे हैं तो जो भी तेल होगा वो भी इसी में गिर जाएगा। तो ऐसे ही छन्नी में निकालेंगे। उसके बाद हमने तेल को थोड़ा कम कर दिया था और थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे। थोड़ा सा हम कलौंजी डाल रहे हैं, तो कलौंजी से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। और अब जो मसाला हमने पीसा था प्याज लहसुन का अदरक का, तो इसे थोड़ा कलर चेंज होने पे हम वो मसाला डाल देंगे।
और इसको भी हम भून लेंगे थोड़ा सा एक दो मिनट के लिए। इसका अच्छा कलर चेंज कर लेंगे ताकि ये मसाला हमारा कच्चा ना रहे, इसलिए थोड़ी अच्छी तरह से इसे भून लेंगे। गैस को हम मीडियम पे ही रखेंगे, एकदम से तेज़ नहीं करेंगे, नहीं तो मसाला जल जाएगा। तो आप देख सकते हैं हमने मसाले को भून के तैयार कर दिया है। तो थोड़ी सी मसाले और ऐड कर लेंगे इसमें। हल्दी पाउडर डाल लेंगे आधी चम्मच, छोटा चम्मच है। आधी चम्मच हम लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं, तो मिर्ची भी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल लेते हैं और ये थोड़ा सा हम जीरा पाउडर डाल रहे हैं और नमक डाल लेंगे स्वाद के अनुसार। और इसको मसाले को भी थोड़ा सा भून लेंगे कुछ सेकंड के लिए, तो जले ना, इससे थोड़ी सी ही हम भूनेंगे इसको कुछ सेकंड के लिए। हल्का सा पानी हम इसमें डाल देते हैं। तो हल्का सा पानी डालने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम इसको दो मिनट के लिए इसे ढक के पकाएंगे मसाले को, ताकि मसाला अच्छा भुन जाए। तो आप देख सकते हैं मसाले ने तेल भी छोड़ दिया है। तो अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं मसाले को, बिल्कुल भी जला नहीं है हमारा मसाला। तो ये मसाला बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब क्या करेंगे, जो हमने बरबट्टी ली थी उसको हम डाल देते हैं और इसे भी अच्छी तरह से भून लेंगे, मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स करके ताकि हमारे मसाले अच्छी तरह से इसमें पूरी तरह से कोटिंग हो जाए। और तीन चार मिनट के लिए हमने ये ढक के पका लिया इसको। तो हल्का सा ये पकी गए हैं, ये आप देख सकते हैं। तो ये हल्के से पक के तैयार हो गए हैं। अभी ये पूरी तरह नहीं बने हैं। तो उसके बाद क्या करेंगे, जो हमने आलू फ्राई करे थे वो आलू हम इसमें डाल देंगे और टमाटर भी इसी टाइम पे हम डाल देते हैं और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि सब्जी जो जितनी भी है सारी आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और बहुत ही टेस्टी बनती है ये सब्जी। आप एक बार बना के इस तरीके से ज़रूर खाएं। तो आप एक बार बना लेंगे तो बार-बार आपको यही बनाने का मन करेगा। दो मिनट और हम इसको ढक लेंगे। तो ये, ये आप देखिए बिल्कुल बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। तो आप देख सकते हैं कितनी टेस्टी लग रही है देखने में ही। खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती है। आप पराठे के साथ इसे खा सकते हैं। अगर आपको तरी वाली पसंद हो तो इसको आप पानी डाल के पका सकते हैं, बहुत ही टेस्टी होती है पानी डाल के भी, तरी वाली सब्जी भी। तो ये हल्का सा हम इसमें गरम मसाला डाल लेंगे और थोड़ा सा धनिया की पत्तियाँ डाल लेंगे। तो ये बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। आपको ये सब्जी कैसी लगी आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो ये आप देखिए कितनी टेस्टी सब्जी बन के बिल्कुल तैयार हो गई है। Thank you.